आ, हम वापस आ गए। आज तबीयत बहुत ख़राब है, मैं लिटरली दवाइयाँ खा के आज मेरा कोई वीडियो बनाने का ऐसे इच्छा खास नहीं था, क्योंकि क्योंकि सीन्स ऐसे हैं कि कोरोना चल रहा है, मुझे सर्दी हुई हल्की सी, हम लोग बाहर खाने चले गए थे, मैं और मेरा दोस्त कामिल, तो उसकी वजह से आ, ये हो गया कि हम लोगों ने बाहर ठंडा पी लिया और ठंडा पानी पी लिया, तो नहीं करना चाहिए था। तो ये वीडियो बहुत रॉ होने वाली है, कोई ट्रांजिशन कुछ नहीं होगा, मैं सिंपल चीज़ बताने वाला हूँ लीगली स्कैम्स क्या हो रहे हैं जिसके खिलाफ आप कुछ एक्शन नहीं ले सकते, कोई आपकी हेल्प नहीं करेगा। तो आ, ये स्कैम जो हो रहे हैं बेसिकली visa के रिगार्डिंग। अब visa के रिगार्डिंग क्या स्कैम है, ये ये है कि आपको ये लोग आ, ये बोलते हैं, जो जो स्कैम नहीं हो रहा बेसिकली आपको ये बेवकूफ़ बनाया जाता है कि भैया आपको visa दे दिया जाएगा। Visa इन सेंस कि ये बोला जाएगा आपको कि आपको इतने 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 रुपए भरने, you are gonna be going for a tourist visa. Tourist visa जाने के बाद आपको वहाँ पे जाके ये लोग visa कन्वर्ट करके वर्क परमिट में कन्वर्ट करेंगे, और फिर उसके बाद ये बोलेंगे कि आप तीन चार साल वहाँ रहोगे work permit as a work permit, फिर वहाँ पे आप पीआर ले सकते हो। तो मेरे साथ ये सीन हुआ, I am not ashamed of it, और मैं चाहता था कि लोगों को पता चले, ये कोई कंटेंट बेस्ड नहीं था। जब मैंने यूट्यूब पे इतना मैं एक्टिव नहीं था, उसके पहले का सीन था। मेरे हिसाब से ये शायद से जुलाई या अगस्त की बात है, 2019, एक Chandigarh. अब जाके जिसको पता चलता है Chandigarh क्या है, is the most scammest thing, मतलब जहाँ पे सबसे ज़्यादा स्कैम होते हैं visa और passport के रिगार्डिंग। तो वहाँ से हमको एक आ, एक मेरे कोई, अब मैं उनका नाम नहीं लूँगा, बट उनकी भी गलती नहीं है, उनके साथ भी हुआ ये चीज़, और हम लोगों ने उनका मतलब इन्फ्लुएंस आया, सो हम लोगों ने वो काम किया और वो हमारी मर्ज़ी थी, that's true, हमारी मर्ज़ी थी। मैंने भी हमारी मर्ज़ी से ही भाई मेरे पैसे मैंने लगाए, मेरे पास खुद बुद्धि होनी चाहिए थी, मैंने अपने पैसे लगाए। पहले उन्होंने जो consultancy वाले थे उन्होंने कहा कि आपको सिर्फ तीन हज़ार रुपये भरने हैं और बाकी सारा का सारा पैसा आपकी वहाँ की जो कंपनी होगी वो भरेगी। मतलब आप देख रहे हो टूरिस्ट visa पे कंपनी पहले से स्पॉन्सर, मतलब इनका उस लेवल तक का इन्होंने हमको आ, एक तरह से है ना ग्रिल किया और हमको एग्री कर लिया कि ये पॉसिबल है। पहले उन्होंने कहा तीन हज़ार भरो, हमने तीन हज़ार भरे फॉर रजिस्ट्रेशन। उसके बाद का बाकी सारा का सारा आपका visa का खर्चा, आपका फाइलिंग का खर्चा, ट्रांसपोर्टेशन, ट्रैवल और इवन आपकी फ्लाइट्स की टिकट, सब कुछ कंपनी कराने वाली है। That is not possible. पर हमने तीन हज़ार भर दिए थे, हमने बोला ठीक है आगे बढ़ते हैं। रजिस्ट्रेशन मतलब इनका कोई रजिस्ट्रेशन कोई ऐसे ऑफिशियल साइट पे नहीं हो रहा, इन्हीं का भाई मतलब अंदर ही अंदर इनकी consultancy का थ्रू है। तो उसके बाद आता है कि हाँ सर आपकी आपकी ये सैलरी लग गई, मेरा कुछ सर्विस फील्ड इंजीनियर कुछ था और उस पर कुछ इन लोगों ने पे बताया twenty two Australian dollars per hour.
हम खुश, बाईस डॉलर के हिसाब से इंडियन करेंसी देखोगे तो बहुत ज़्यादा होती है भाई। और उसके बाद जो भी इंक्रीमेंट हो, इंसेंटिव सब कुछ लेके काफ़ी ज़्यादा अमाउंट हो जाता है। तो आ, हमने वो भरा। उसके बाद हमको दो महीने बाद बम फोड़ा जाता है कि आपको भरने हैं बाईस हज़ार रुपये, बाईस या बीस हज़ार रुपये था। मैं स्क्रीनशॉट डाल दूंगा, मेरे पास है पड़े, मेरे पास पूरा चैट पड़ा है उनकी consultancy का जो है नंबर, उसका पूरा चैट पड़ा हुआ, मैंने उसको डिलीट नहीं किया है। मेरे पास हर पेमेंट का भी स्क्रीनशॉट पड़े हुए हैं, ठीक है। और उसके बाद मैंने बाईस हज़ार रुपये भरने थे। मैंने, मेरे पास उस टाइम मैं सैलरी मेरी आ रही थी पर उतनी ज़्यादा मेरी सैलरी नहीं थी। मैंने एक फ्रेंड से, क्योंकि ऑन the spot भरना था, उन्होंने टाइम दे दिया दो, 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 दो दिन के भरना है, तो मेरे पास कुछ दस पड़े थे। मेरी एक फ्रेंड है, मैंने उससे लिया, thank you, मैं उसको बोलना चाहूँगा। उसने उस टाइम मुझे हेल्प किया, उसके पास पड़े थे, उसने बोला अभिषेक ले जाओ, मैं ले गया, मैंने दिए भरे, क्योंकि हम तब हम सिर्फ इंडस्ट्री में निकले थे जॉब के लिए, तब हमारे पास जॉब भी नहीं थी, हम लोग सिर्फ पढ़ के, मैं शायद हिसाब से जून 2019 में पास आउट था। वो किया, बाईस हज़ार भरने के बाद क्या हुआ, इन्होंने बोला कि साढ़े नौ हज़ार आपकी visa की फ़ीस है, जो वहाँ पे visa अप्लाई करते हैं उसकी फ़ीस, ओके that's good, और बाकी जो पैसे हैं वो आपके फाइल चार्ज है, गुड, कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद ये आया कि आपको फिफ्टीन थाउजेंड और देने हैं, कोई बड़ोड़ा का कोई लॉयर है, I don't know कौन है वो, जो कैश देने हैं, जो आप, जो उनके थ्रू होगा वो उनको पहुंचाया जाएगा, and he is gonna be preparing our papers, our मतलब वहाँ का होटल का स्टे, फ्लाइट का खर्चा, सब कुछ वो दिखाएंगे। वो भी भरा। और हमको फिर उसके बाद जब मैंने इतना, क्योंकि आपने जब पहले तीन हज़ार भर दिए, उसके बाद सोचा कि चलो बीस हज़ार भर के शायद कुछ हो जाए, फिर बीस हज़ार बढ़ दिया, जब ये आया तो बोले अब इतना आगे आगे तो पीछे जा नहीं सकते, मेरे पचास हज़ार चले गए। अब पचास हज़ार चले गए, उसके बाद इन्होंने बोला मेडिकल, तो हम लोग को लगा शायद मेडिकल है, तो that is good. Good इसलिए क्योंकि भाई मेडिकल है, फिर ये लोग ब्लड टेस्ट, फिर एल आई सी और फिर बैंक स्टेटमेंट ये सब मांग रहे हैं, तो मुझे लगा, हम लोग को लगा यार that is मतलब लीगल तो है, यही चीज़ मांगते हैं, ऐसा कुछ है नहीं। फिर उसके बाद उन्होंने कहा कि passport कुरियर करो यहाँ से Chandigarh. हमने तब भी मुझे रेड लाइट नहीं जली और हम तीनों चारों लोगों ने कर दिया कुरियर। कुरियर करने के बाद उन्होंने बोला कि 45 डेज लगेगा आपका visa का जो भी स्टेटस है। 45 डेज बाद क्या आता है, रिजेक्शन। रिजेक्शन क्यों? रिजेक्शन का उन्होंने रीजन दिया, आप कुछ ऐसा एसेट नहीं दिखा सके कि आपको वापस आना है, ये रीजन था, ठीक है। और दो मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग जो आपका रिजेक्शन में आते हैं, पहला तो आप कुछ ऐसा एसेट नहीं दिखा सके, और सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग कि आपके बैंक स्टेटमेंट अच्छे नहीं। नो डाउट मेरा बैंक स्टेटमेंट बहुत तगड़ा था, वो मेरे बड़े पापा की वजह से था, तो उसका कोई इशू नहीं था। और एक चीज़ और जो होती है कि आप मतलब आपने अपना कुछ यहाँ दिखाया नहीं, मतलब वापस क्यों आया था, तो हमने उनको कहा था कि जो आपका दिखा सकते हैं, बोले नहीं सर वो चलेगा, आपको फ्रेशर के तौर पे आप जा रहे हो वहाँ पे, मतलब टूरिस्ट visa पे भी फ्रेशर के तौर पे, तब भी हमको रेड लाइट नहीं चली। और उसके बाद हमने सब कुछ करने के बाद जब हमारा रिजेक्शन आ गया, तो रिजेक्शन आने के बाद मैंने बोला उनको, मैंने फ़ोन किया कि कोई बात नहीं रिजेक्शन आ गया, दैट्स फाइन, बट हमने बोला कि जो हमारे लॉयर के फिफ्टीन थाउजेंड थे और आपके, आप है ना जो आपकी जो रिजेक्शन आता है तो आपको कुछ वहाँ से रिजेक्शन होने के बावजूद भी कुछ पैसे रिटर्न मिलते हैं, वो भी नहीं है। फिर आ, मतलब ये नवंबर सब सीन ख़त्म हो गया, नवंबर के आसपास ही शायद से सारा सीन ख़त्म हो गया था, हमारी सारी होप्स क्रैश हो गई। उसके बाद जनवरी से मेरा passport वहाँ पड़ा हुआ है। उन्होंने बोला कि सर हम वापस से अप्लाई करेंगे लेकिन तीन महीने बाद। तो मैंने बोला मुझे पे, पे करना होगा। उन्होंने बोला कि नहीं सर आपकी जो पुरानी फीस है उसमें से हो जाएगा। तीन महीने मैंने वेट किया, अप्लाई नहीं हुआ, लॉकडाउन आ गया। लॉकडाउन के बाद मैं उन, उनको उनके सारे नंबर बंद हो गए, बस तीन नंबर पड़े थे, तीनों के तीनों नंबर बंद, बंद इन सेंस कॉल नहीं, मैसेज नहीं, कुछ नहीं। मैंने लिटरली मैसेज करके छोड़े थे इनको, व्हाट्सएप पे कॉल मैं रेगुलरली करता था। मेरा passport वहाँ पड़ा था, मेरी फटी, लिटरली फटी। passport यार वैल्यूएबल होता है क्योंकि बनवाने में आपकी फट जाती है, इतने डॉक्यूमेंट्स देने पड़ते हैं। passport वहाँ पड़ा था, मैं हाथ पैर मार रहा था, मेरी फ्रेंड को मैंने बोला, उसने बोला कि कोई पुलिस में है, बट इतने मतलब वो भी नहीं हुआ, वो भी अपना ट्राई कर रही थी बट वो पॉसिबल नहीं हो पा रहा था। और उसके बाद फिर मैंने बहुत कहीं से ढूंढ धाड़ के कोई एक सुलेखा करके एक वेबसाइट है, वहाँ से मैंने उनके ओनर का नंबर निकाला, उनको मैंने कॉल किया। पहले मैंने जैसे ही कॉल किया मैंने उनको बोला आप ये कंसल्टिंग से, फलाना कंसल्टिंग से बात कर रहे हैं, तो उन्होंने फ़ोन काट दिया। उसके बाद दोबारा कॉल किया, उसके बाद मैंने बोला कि आप, इनका नाम लिया मैंने पर्टिकुलरली, तो उन्होंने बोला कि ठीक है। तो मैंने उनको बोला कि सर ये सीन है और मेरा passport आज कुछ नहीं तो आठ या नौ महीने से, नौ महीने से ज़्यादा से पड़ा हुआ है वहाँ पे। तो बोला आप अपना नंबर दे दो, कल हमारी मैडम बात करेंगी। और फिर उसी मैडम का फ़ोन आता है जिसने मुझे ये पूरा, जिसने ये हमारे साथ उसने पूरा डील किया था किसी और नंबर से। और फिर उसने मुझे बोला कि सर आपको passport हम वापस दे देंगे, बट आपको ये लिख के देना पड़ेगा कि आप अपनी फ़ीस कभी क्लेम नहीं करोगे, और अगर मैं वो नहीं लिख के दूंगा तो passport नहीं वापस करेंगे। मैं उसका भी स्क्रीनशॉट आपको डाल दूंगा, उस मैडम ने मुझे क्या लिख के दिया है। तो आज मैंने ये वीडियो बनाने का इसलिए सोचा, जस्ट अभी मेरा passport ये कुरियर के थ्रू यहाँ पे जस्ट आया है Chandigarh से, और मैंने अभी इसको खोला भी नहीं है। तो ऐसे सीन है कि आपको बेवकूफ़ बनाया जा रहा है और आप बन रहे हो। आज मैंने उसके बाद मैंने काफ़ी एक विनय करके हैं कोई एक बहुत अच्छे उनका ये consultancy वंसल्टेंसी का काम उनका भी है, तो मैंने उनसे बात किया था। तो उन्होंने मुझे बोला कि ऐसा नहीं हो सकता, आपको अगर कहीं जाना है तो आपको पहले दो तीन ट्रिप दिखानी पड़ती है, अगर टूरिस्ट visa पे भी जाना है तो। हमने उनको ये चीज़ पूछा, उन्होंने बोला नहीं सर हमारा वहाँ से सेटिंग है, मतलब एमएनसी तो है अभी वो लोग ऐसे ही हैं कि भैया उनकी सेटिंग है, consultancy वालों के साथ उनकी सेटिंग है, वाह तगड़ी। तो यही था आ, हमारा और मेरा। मैं सिर्फ ये कहूँगा कि हम लोग का, हम चार लोग ने ये इसमें अप्लाई किया था, उसमें टोटल लॉस कुछ जो हुआ हमको 2 लाख रुपीज़ का। मेरी आ, मेरे साथ तीन लोग और थे जिन्होंने अप्लाई किया था, मेरे थ्रू नहीं अप्लाई किया था, सो मैंने नहीं करवाया था, ठीक है। तो 2 लाख रुपए के आसपास का लॉस हुआ। और उसके बाद लीगल तरीके फिर मुझे पता चले, आईलेट्स आप दे सकते हो, पर उसमें तो फिर अलग ही लेवल है भाई, आपको पढ़ने जाना है, अपने को पढ़ना नहीं है, हो गया। आईलेट्स दे सकते हो, फिर वर्क परमिट जा सकते हो, बहुत सारी चीज़ें। और ये सारा visa सब ऑस्ट्रेलिया के चक्कर में था। तो बस ये सीन था। और मैंने ये वीडियो बनाने का सोचा भी नहीं था, मैंने सोचा था कि यार क्या लो, सौ लोग सोचेंगे कैसा बेवकूफ़ इंसान है, इतना सारा इन्वेस्ट कर दिया। लेकिन जब आपको एक आ, होता है ना कि आपको एक रोशनी की एक भी झलक दिखती, क्योंकि भाई आपको डॉलर्स में कमाना है, तो आप हर हाथ पैर मारने की कोशिश करते हो। यही सीन था हमारे साथ, हमने हाथ पैर मारे, नहीं सक्सेसफुल हुए, लेकिन कुछ सीखने को मिला। फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ आप कमा सकते हो दोबारा, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, लेकिन आपने कुछ सीखा, हमने सीखा, इसलिए मैं आपको शेयर कर रहा हूँ कि अगर आपके साथ कभी ऐसा होता है तो अगर आप कमेंट में जाके मुझे बता सकते हो कि किसी के भी साथ हुआ हो, किसी के भी साथ, मैं ऐसे नहीं बात कर रहा कि मेरे फ्रेंड्स के साथ, किसी के साथ हुआ बता सकते हो। और अगर आप चाहेंगे तो मैं उनके जो भी उनका नाम है consultancy का, बेसिकली मैं उनको रिवील नहीं करना चाहता था, लेकिन अगर आप चाहेंगे तो मैं उनका consultancy का नाम भी दे दूंगा। और ये चीज़ मैं आपको सबको रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हो, do it in a right way. Thank you.